साथियों जोहार आज मुझे एड़ी गिराफतार करने आई हैं दिन बर हमसे पुछताज करने के बाद समय बिताने के बाद सुनियों धंग से मुझे गिराफतार करने का उन लोग ने फैसला सुनाया और किस है पर ऐसे बिशे पर जो चीजं अन्मनी मुझे जूड़ी नहीं है मुझे पर शाड़ आठ एकड़ जमीन का मालिक होने का इन का दावा है और भुयारी जमीन किया जो जमीन कभी बिक्ती ही नहीं और कहीं सबूत नहीं मिला दिल्ली में भी इन लोगों ने छावे मार कर हमारी जो छवी खराब करने की कोशिस की और आज अंतोगत्वा ये सुनेजित तरीके से दिन भर ये योजनाबत तरीके से आए समय काटे और उन लोगों ने अपने योजना के जनुसाथ मुझे अरेस्ट करने सुनाया मैं कोट के नेवने पर बिंद कुल सरमान्य के साथु उसका संपान करता हूं अभी मैं कोट में जा रहा हम लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मुझे इतना वक्त मिलेगा, क्योंकि आपको पता है कि विवस्थाएं देश के अंदर किस तरीके से चलती हैं। अंति विचारों के साथ और ऐसे तंत्रों के साथ जो निर्दोस लोगों को गरीव, निरीख, आदिवासी दलीद पिचड़ों के उपर जो अत्यचार करते हैं, उनको मजबूत भी करेंगे और उनके लिए संगर्स भी करेंगे। इसका चिंता नहीं है, सीगु सुरें का मैं बेटा हूँ, संगर्स हमारे खून में हैं। और संगर्स करेंगे, लड़ेंगे, जीतेंगे। और जिनके फरजी सिकायत के अधार पर मुझे आज गिरफ्तार करने का एक सर्यंतर रजकर ये काम्याब हो रहे हैं। अब मुझे पुरा विश्वास है, आज नहीं कर सत्य की विजय होगी। साथियों समय में बहुत कम है, बहुत कम समय में ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। जो अभी हाल में राजनितिक सर्यंत का सिकार विहार हुआ है। दूसरे राज्मितिक सडेंद का सिकार जार्खन को बनाना चाहते हैं लेकिन आप अस्वस्त रहें हेमन स्वरेन जार्खन के हर एक वेक्ति के दिल में हर एक नौजवानों के दिल में हर एक बजुरुगों के दिल में हर एक बच्चों के दिल में रहेगा और जिस तरीके से ब तो एक लंबा इतिहास लिखेगा, एक लंबा लकीर के रुख में मैं इसे आज संभावता ये इस लकीर को और ना खिचने दे मुझे, लेकिन आप अस्वस्त रहें, सत्र की कभी हार नहीं होती, ये मुझे जरूर थोड़ा बिचली तभी करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत जाला दिन तक चलेगा नहीं, लेकिन जब हम अगली लडाई के लिए तयार होके आएंगे, तो इस मर्बूती के साथ आएंगे, कि दुबारा इस तरीकी के सड़यन करने वाले, आगे से इस तरीकी के कदम उठाने से भी हजारों बार इनको सोचना पड़े, धन् मन्सरें गिरफतार हो गया, और हमारे जो बिरोधी लोग हैं, वो अपने नापाक इरादे पर जो अभी काम्याब हो रहे हैं, इस पर आपना पीट खरत पाएंगे, और मैं जानता हूँ, जारकन की जनता, काफी समय दंसील है, और कर्मत है, और हम अपनी इमानदारी के साथ अपनी लडाई को जारी रखे लिए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे इस लडाई में आपका भी पुरा सहयो मुझे पराप्त होगा, धन्यवाद जोहार